दोस्तों, अगर आप एक सीएससी संचालक हैं और मार्फो डिवाइस की मदद से pm kisan सम्मान निधि की ई-केवाईसी करना चाहते हैं, मगर आपको नहीं पता है कि मार्फो डिवाइस से pm kisan सम्मान निधि की ई-केवाईसी करने के लिए आपको मार्फो का कौन सा ड्राइवर इंस्टॉल करना होता है, यह ड्राइवर हमें कहां से डाउनलोड करना है, इसके बाद में हमें इस ड्राइवर को किस तरीके से अपने पीसी या फिर लैपटॉप में इंस्टॉल करना होता है और इंस्टॉल होने के बाद में हमें अपने लैपटॉप या फिर पीसी में कौन-कौन सी सेटिंग ऑन करनी होती है, या फिर आपके सिस्टम में, आपके लैपटॉप में पहले से ही मार्फो का कोई ड्राइवर इंस्टॉल है, मगर जब आप pm kisan सम्मान निधि की ई-केवाईसी करने जाते हैं तो वहां पर आपके डिवाइस पर रेड लाइट ऑन नहीं होती है, जिसकी वजह से आप pm kisan सम्मान निधि की ई-केवाईसी नहीं कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आप सभी को यह पूरा प्रोसेस करके आज दिखाने वाला हूं, आपको कौन सा ड्राइवर इंस्टॉल करना होता है, यह ड्राइवर आपको कहां से डाउनलोड करना है, डाउनलोड होने के बाद में आपको किस तरीके से ये इसको इंस्टॉल करना होता है और आपको कौन-कौन सी सेटिंग ऑन करनी होती है, ताकि हम बिना किसी रुकावट के हम pm kisan सम्मान निधि की ई-केवाईसी को सक्सेसफुली डन कर पाएँ। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं नीरज और स्वागत करता हूं आप सभी का आज की एक और कमाल की वीडियो में। वीडियो में बताई गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही चैनल पर नए हैं और ऐसे ही और भी नॉलेजफुल वीडियो को देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले हमारे आने वाले हर एक वीडियो की सबसे पहले। तो फ्रेंड्स, अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं कि अगर आपके सिस्टम में पहले से कोई मार्फो का ड्राइवर इंस्टॉल है तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें उस ड्राइवर को अनइंस्टॉल करना होता है। तो फ्रेंड्स, अब आपको जाना है सबसे पहले अपने सर्च बार में, यहाँ पर आपको टाइप करना है CON। यहाँ पर आपको ऊपर कंट्रोल पैनल का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, ये अलग-अलग विंडो में अलग-अलग तरीके से शो होता है, मगर मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको जाना है अपने कंट्रोल पैनल में। उसके बाद में अब आपको इसको बड़ा कर लेना है। यहाँ पर आपको व्यू बाय में कैटेगरी को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोग्राम में आने के बाद में अनइंस्टॉल ए प्रोग्राम के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे सिस्टम में पहले से ही मार्फो का ड्राइवर इंस्टॉल है। सबसे पहले मैं इस ड्राइवर को रिमूव कर देता हूँ। ड्राइवर को अनइंस्टॉल करने के लिए आपको इस पर डबल क्लिक करना है। इसके बाद अब आपको यहाँ पर यस कर देना है। यस करने के बाद में यह ड्राइवर ऑटोमेटिक आपके सिस्टम से, आपके लैपटॉप से रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा या फिर अनइंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर मेरी आरडी सर्विस रिमूव हो चुकी है। अब यहाँ पर हमें अपने ड्राइवर को भी अनइंस्टॉल कर देना है। तो आपको फिर से इस पर आना है और डबल क्लिक करना है। उसके बाद इस बॉक्स पर क्लिक करने के बाद में आपको यस कर देना है। अब यस करने के बाद में आप सभी देख सकते हैं, आप सभी के सामने फिर से ये पॉपअप आ जाता है। आपको इसको यस कर देना है। यस करने के बाद में ये भी ऑटोमेटिक आपके लैपटॉप से इस ड्राइवर रिमूव होना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर अब आप सभी देख सकते हैं कि मेरे लैपटॉप से ये ड्राइवर रिमूव हो चुका है। अब आपको इसको कट कर देना है। कट करने के बाद में आपको जाना है अपने पीसी में।
पीसी में जाने के बाद में आप सभी को जाना है अपने सी ड्राइव में। सी ड्राइव में जाने के बाद में आप सभी देख पाएंगे कि यहाँ पर आपके सिस्टम में अगर पहले से ही मार्फो का कोई ड्राइवर इंस्टॉल था तो आपको यहाँ पर मार्फो के नाम से दो फाइलें मिलेंगी। आपको इन दोनों फाइलों को डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद में आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद में आपको सी ड्राइव पर राइट क्लिक करना है। उसके बाद सबसे नीचे आप सभी को प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद में यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन दिखाई देता है डिस्क क्लीनअप का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में अब आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर जितने भी फाइलें आप सभी को दिखाई जाती हैं, आपको इन सभी फाइलों पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद में आप सभी को यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है ओके का, तो आपको इस ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर डिलीट फाइल के ऑप्शन को सेलेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि मेरे सिस्टम से पूरा कम्प्लीटली रिमूव हो चुका है। अब आपको इसको कट कर देना है। तो फ्रेंड्स, अब बात करता हूँ कि मार्फो डिवाइस से pm kisan सम्मान निधि की ई के वाई सी को करने के लिए आपको कौन सा ड्राइवर इंस्टॉल करना है और यह ड्राइवर आपको कहाँ पर मिलने वाला है। तो आपको चले जाना है अपने ब्राउजर में। ब्राउजर में जाने के बाद में यहाँ पर सर्च बार में आपको टाइप करना है मार्फो आर डी सर्विस। इस वेबसाइट का लिंक भी मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे चुका हूं। आप सभी चाहें तो वहां से भी डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहला ऑप्शन आप सभी को दिखाई देता है मार्फो आर डी सर्विस का। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, तो आप सभी को इस पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, अब आप सभी के सामने मार्फो आर डी सर्विस का होम पेज खुल करके आ गया है। अब यहाँ पर आपको ड्राइवर को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है डाउनलोड का, तो आप सभी को सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आप सभी देख पाएंगे कि यहाँ पर आप सभी को कई सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं। यहाँ पर आप सभी को कंफ्यूज नहीं होना है, आप सभी को सिंपली इस तीसरे वाले नंबर को सेलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद में आप सभी देख पाएंगे कि यहाँ पर नीचे मेरा ड्राइवर डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है। तो फ्रेंड्स, अब आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा ड्राइवर डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ पर आपको इस फाइल को सेलेक्ट करने के बाद में अपने माउस के राइट बटन को क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन दिखाई देता है एक्सट्रैक्ट टू। उसके बाद आपकी फाइल का जो भी नाम है वो आ जाता है, तो आप सभी को सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद में फ्रेंड्स आप सभी देख सकते हैं कि आप सभी के सामने एक और न्यू फाइल खुल करके आ जाती है। अब आपको इस फाइल को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि अंदर में एक और फाइल दिखाई जाती है, आपको इसको डबल क्लिक करने के बाद में ओपन कर लेना है। अब, अब आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको मार्फो का ड्राइवर देखने को मिल जाता है। अब आप सभी को इसी ड्राइवर को अपने सिस्टम में या फिर अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करना होता है। तो अभी मैंने यहाँ पर अपने डिवाइस को अपने सिस्टम से कनेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पर मैं डबल क्लिक करने के बाद में इस ड्राइवर को इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने डबल क्लिक किया, अब आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार का पॉपअप आ जाता है। तो इस पॉपअप को आप सभी को यस कर देना है। यस करने के बाद में आप सभी देख पाएंगे कि यहाँ पर जो मेरा मार्फो का ड्राइवर है यह ऑटोमेटिक इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है और कुछ सेकंड में ही यह इंस्टॉल हो जाता है। तो जब तक फ्रेंड्स ये पूरा इंस्टॉल होता है आपको अपने सिस्टम में, अपने या फिर लैपटॉप में कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, आपको इस ड्राइवर को इंस्टॉल होने देना है। इसके बाद ये ऑटोमेटिक आपके सिस्टम में पूरी की पूरी फाइलें आपके लैपटॉप में या फिर आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाती हैं। तो जब तक ये इंस्टॉल होती है तब तक आपको वेट कर लेना है और इंस्टॉल होने के बाद में आप सभी को एक पॉपअप के रूप में एक मैसेज मिल जाता है, तब आप सभी को पता चल जाता है कि आपका डिवाइस अभी इंस्टॉल हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अब ड्राइवर मेरे लैपटॉप में इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको अपने लैपटॉप को रिस्टार्ट कर लेना है। तो अब मैं आप सभी को बताता हूं कि अब आपको आगे क्या करना है। तो फ्रेंड्स, अब आपको अपने लैपटॉप में या फिर अपने सिस्टम में कुछ सेटिंग करनी होती है, तो मैं आप सभी को बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है अपने कैलेंडर की सेटिंग में। इसके लिए आप सभी को अपने कंट्रोल पैनल को फिर से ओपन कर लेना है। उसके बाद में आप सभी को यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है क्लॉक का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है set the time and date का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद में यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन दिखाई देता है चेंज टाइम जोन का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर टाइम जोन आप सभी के सामने खुलकर आ चुका है। यहाँ पर जो आपका टाइम जोन है, यहाँ पर आप सभी को चेन्नई, कोलकाता, मुंबई या न्यू दिल्ली पर सेलेक्ट करना है। अगर आप सभी का है पहले से तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आपको इसी टाइम जोन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आप सभी को ऑप्शन दिखाई देता है इंटरनेट टाइम का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आप सभी को यहाँ पर क्लिक करना है चेंज सेटिंग का, तो आपको इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है अपडेट नाउ का, तो आपको इस पर क्लिक करने के बाद में ओके कर देना है और इसको भी ओके कर देना है और इस पेज को कट कर देना है। अब इतना करने के बाद में फ्रेंड्स आप सभी को जाना है अपने क्रोम में। क्रोम में जाने के बाद में आप सभी को टाइप करना है C H R O M E double बिंदी डबल स्लैश, उसके बाद में फ्लैक्स। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप सभी को सेम ऐसे ही सर्च कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर सर्च बार में आप सभी को टाइप करना है I N V. उसके बाद में यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इसको अनेबल कर लेना है। अनेबल करने के बाद में आप सभी को रीलॉन्च के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, इतना करने के बाद में आपका क्रोम एक बार फिर से रीलॉन्च हो जाता है। अब मैं बताता हूँ कि आपको किस प्रकार से केवाईसी को करना होता है। तो यहाँ पर आप सभी को आ जाना है नए टैब में। यहाँ पर आप सभी को सर्च करना है P M Kisan dot G O V dot in. उसके बाद आप सभी डायरेक्ट pm kisan samman nidhi की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाते हैं। इस वेब कभी कभी कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से आप सभी इस वेबसाइट पर डायरेक्ट नहीं आ पाते हैं, इसीलिए मैंने इस वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पर आने के बाद में आप सभी को यहाँ पर कॉर्नर में ऑप्शन मिल जाता है csc login का, तो आप सभी को इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यह आप सभी के सामने न्यू टैब के साथ ओपन होता है और यहाँ पर आपको अपनी csc ID और पासवर्ड को फिल कर देना होता है। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा को फिल करने के बाद में साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब इतना करने के बाद में आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार का एक नया इंटरफेस दिखाई देता है। अब यहाँ पर आप सभी को ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर आप सभी को pm kisan samman nidhi की ई के वाई सी करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन का, तो आप सभी को सिंपली इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, अब आप सभी के सामने यहाँ पर इनका आधार नंबर मांगा जाता है जिनका भी आप ई के वाई सी करने वाले हैं।
यहाँ पर आप सभी को सेम कैप्चा को फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सर्च के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, अब सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप सभी के सामने एक और बॉक्स खुल करके आ जाता है। यहाँ पर आपसे मोबाइल नंबर मांगा जाता है, मगर यहाँ पर ऊपर दिया गया है enter Aadhaar registered mobile number. तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप सभी को कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर आप कोई भी एक नया मोबाइल नंबर दे सकते हैं। तो आप सभी को यहाँ पर एक मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद में यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। गेट मोबाइल ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपने जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पर दिया हुआ था उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेज दिया जाता है। तो आप सभी को उस ओटीपी को इस वाले बॉक्स में फिल करने के बाद में यहाँ पर सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, जैसे ही आप सभी सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अब आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पर आपको मार्फो डिवाइस की हेल्प से फिंगर को कैप्चर करना होता है। इसके लिए आप सभी को यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है capture for e K Y C by Morpho device. तो आप सभी को इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन के कैमरे की मदद से आप सभी को दिखाऊंगा कि यहाँ पर जब मैं capture for e K Y C by Morpho device के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरे डिवाइस पर रेड लाइट ऑन होती है कि नहीं होती है। नहीं तो बहुत सारे फ्रेंड्स ये बोलेंगे कि जब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो डिवाइस पर रेड लाइट ऑन नहीं हो रही है, या फिर मैंने कहीं बाहर से ये चीज़ें करके दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि मेरे मार्फो डिवाइस का प्लग मैंने यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है अपने लैपटॉप में। यहाँ पर देख सकते हैं ये इसका वायर है। उसके बाद में ये पूरा वायर कलेक्ट होने के बाद में यहाँ पर मैंने डिवाइस को रखा हुआ है। तो यहाँ पर आप सभी देख पाएंगे कि यहाँ पर मैं इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और जैसे ही मैंने इस ऑप्शन पर क्लिक किया, यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं मेरे मार्फो डिवाइस की रेड लाइट ऑन हो चुकी है। तो यहाँ पर अब आप सभी को सिंपली अपने फिंगर को कैप्चर करवा लेना है और जैसे यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं मेरी मार्फो डिवाइस के रेड लाइट ऑफ होती है। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर आप सभी को दिखाया जाता है कैप्चर सक्सेसफुली। तो आप सभी को यहाँ पर अब ओके कर देना है। अब इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स, अब आप सभी देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने अपना फिंगरप्रिंट कैप्चर किया, अब आप सभी के सामने यहाँ पर आ जाता है e K Y C done, please make payment to for e K Y C. तो आप सभी को अब यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप सभी ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यह पेज ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट हो जाता है पेमेंट के लिए, जहां पर आपको अपने सीएससी के माध्यम से इसका पेमेंट करना होता है। और अगर ये ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट नहीं होता है तो यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन दिखाई देता है मेक पेमेंट का। तो आप सभी को सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद में फ्रेंड्स आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर शो हो जाता है, यहाँ पर आपको डेट शो होती है, उसके बाद में आपको यहाँ पर आपकी C S C I D show कर दी जाती है। अब यहाँ पर इस बॉक्स में आपको अपने सी एस सी I D का लॉगिन पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद में यहाँ पर वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यह पेज दोबारा से एक बार आप सभी को इस प्रकार का दिखाया जाता है। अब यहाँ पर सारी चीज़ें सेम रहने वाली हैं, बट यहाँ पर जहाँ पर आप सभी से लॉगिन पासवर्ड पूछा जा रहा था वहाँ पर आप सभी को अपना वॉलेट पिन दे देना है। वॉलेट पिन को डालने के बाद में आप सभी को यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है पे का, तो आप सभी को इस पे के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप सभी पे के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार की रिसिप्ट जनरेट होकर के आ जाती है। अब फ्रेंड्स, आप सभी का ई के वाई सी सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब तो फ्रेंड्स, अब आप सभी को इस पेज को एक प्रिंट करके रख लेना है। तो फ्रेंड्स, ये था पूरा कंप्लीट वीडियो कि आप मार्फो डिवाइस से pm kisan samman nidhi की केवाईसी करने के लिए ड्राइवर को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, किस प्रकार से इंस्टॉल करना है, कौन सी सेटिंग करनी होती है और सेटिंग करने के बाद में आप बिना किसी रुकावट के pm kisan सम्मान निधि की ई के वाई सी को सक्सेसफुली डन कर सकते हैं। अगर आपका अभी भी कोई सवाल या फिर सुझाव हो तो हमें कमेंट जरूर करें। साथ ही आप सभी को हमारे और भी हेल्प की ज़रूरत हो तो हमें इंस्टाग्राम पर जरूर कॉन्टैक्ट करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा, जय हिंद। और वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।